जिस चाह के साथ आदाडी राहुल गांधी जी ने इस यात्रा को निकाली थी, मैं समझता हूँ क्यों आग लग चुकी है, लोगों के मन में करांती का भाव आ गया है, बदला होगा, देश में नए सुरिकाउद होगा, योगी जी ब्रांडिंग के मुखमंत्री है, आपने द खोड़े है, अनुन बेवस्था का आलम यह है, कि किस दिन कव किस की हत्ते आओ जाएगी, कव किस के साथ, किस बेटी के साथ, बलतकार की घटना सामने आजाएगी, उत्तर प्रदेश की एक पहचांसी बने विए, जो दलित लोग है, दलित विरादरी के लोग है, उनकी जम जमीन है की नहीं, लेकिन उसके बाद भी सारे नियम कानून तोड़कर, तमाम अधिकारियों ने जमीन वहाँ एसी बिरादरी के लोगों से लिखवा लिया है, नमस्कार बहुचन सैंचुरी देख रहे हैं, आप मैं विकास सिंग बौद, इस वक्त हम लोग भारत जोड़ो परीचित है, आज इन से बात करेंगे, और जानेंगे की यात्रा कैसी चल रही है, यात्रा में क्या समस्यां या रही है, यात्रा का क्या प्रभाव पढ़ रहा है देश वासियों पर, सर सबसे पहले आपका स्वागत है हमारी चैनल पर, धन्यवाद आपको, कैसा मजबूती के साथ फैल रही है संग और भारती अंता पार्टी भाई से भाई को लड़ाना गाउ संप्रदाय जाती जिस तरह का एक जाल और नेक्सिस फैलाने का काम किया है मैं समझता हूं कि यह यात्रा उसको तोड़ेगी भाई से भाई को मिलाएगी आपस का प्रेम होगा क द्यां संगर्स की गाता होगी और जो देश की जरूरत हैं वह इस यहात्रा से जरूतिक्ता होंगी जो लोग का कध्यान कृण्दित हैं आप देख सकते हैं किसी राज में चले जाएर। किसी बिधान सभा में चले जाएं लोग सभा में चले जाएं मुद्दा विश्यक राजनीत समाप्त होती जा रही है और राजनीतिक दिशा किस तरफ जा रही है सर समाप्त हो जाती है राजनीति है बढ़ रही है देश में राजनीति जिस तरी के देश नहीं मैं क्या कर रहा हूँ मुद्दा रही मुद्दो मुद्दो पर राजनीत नहीं हो रही है बलकि जाती और धर्म के अधार पर राजनीत हो रही है जो देश के लिए ठीक नहीं है राजनीत की दिशा जनता से और जनता के लिए होता है लेकिन आज सांप्रदाय और धर्म के जाल में जिस तरह पूरा देश चकड़ा हुआ है या देश को और पीछे ले जाएगा तो सबका साथ सबका विकास फेल हो गया है यह जो नारा है न यह केवल जुबानी नारा है और भारती जनता पार्टी के चरित के बारे में तो आप जानते हैं आप जिस प्रदेश में रह रहे हैं मद्द प्रदेश यह मद्द प्रदेश में भाजपा की सरकार है अगर यह क कि यहां जितने IPS से लेकर IPS तक, SDO से लेकर इंस्पेक्टर तक, किसी की गाड़ी देखिए न, सब किराय की गाड़ी हैं, तो किराय की गाड़ी पर यहां के, पुलिस मातात और अधिकारी चल ला है, मुझे लगता है, मैं तो अभी इस तियात्रा के दोरान देखा, ऐसी स्थि किराय की गाड़ी से लेकर और भी किराय की गाड़ी से चल रहे हूं, तो किराय की गाड़ी और किराय की सरकार इसलिए, कि जनता ने जना देश तो दिया नहीं था, जनता ने नहीं दिया तो फिर सरकार के खरीद किया है, आपको ऐसा लगता है, आपके सामने है, खरीद किय तोड किया है तो यह किराएं की सरकार तो किराएं की मजधय प्रदेश के जो राइनितिक इस्तती है उसके बारे में बता रहा था और कि देश में आज किसान परिसान में नौजवान परिसान करीब परिसान आह करेब बंचित सोषित पिछ्ड़ी दल इतादिवासियों के हकपटा का डाल ले सरकार मैं समझता हूं राहुल जी ने जब से यह आतरा सुरू की है जो लोग अपनी आवाज नहीं उठा सकते थे जो लोग इस सरकार से भैकरान थे जिनके मन में डर था जिनके मन में तमाम तरह के सवाल थे आज वो खुलकर आधरी र पुरानी बात की तरफ जा रहा हूं कि जहां पूरी पार्टी आदेश की चाहिए कोई पार्टी हो छत्री पार्टी हो कोई पार्टी हो जो धर्म और जाद की राजनित करें वह इसमें एक ऐसा अभ्यक्ति जिसका नाम से राहुल गादी है लेकिन सर अब भी हिंदूत की त जहास को ठक रहे हैं उन्होंने क्या का कि भार्टी जंता पार्टी जैसी राम का नारा लगाती है जब कि हिंदू परंप्रा में द्धर्म में हिंदू संस्कृति में सी्ता राम का नारा होता है । अमारी संस्क्रित कुछ याद दिलाया आप हम यात्रा करने कुमारी से कर रहे हैं और करने कुमारी से आदिवासी तमाम जो उस प्रदेश की केरल की संस्कृत क्या थी, तमिलाडू की संस्कृत क्या रही, तेलंगाना की संस्कृत क्या रही, आन्द प्रदेश, महराष्ट, अलग-अलग संस्कृतियों को देखने का जो आउसर प्राप्त हो रहा है, और यह जो भारत की खुबसूरती है, पर कर रहे हैं धरम जाती अलग अलग है सबकी लेकिन जो आरेसेस का एजेंड़ा हिंदू राष्ट का कि हिंदू राष्ट बना देंगे इस पर आप क्या करना चाहिए क्या समझता हूं कि किसी के चाहने से किसी के कहने से कुछ नहीं होता भारत में पहली बार आक्रमण नहीं हुआ है मुगलों ने किया यहुदियों ने किया अंग्रेजों ने किया और समय समय पर इसका जो नेचर है न उसको किसी ने पहचाना नहीं लेकिन देश आज सभी बर्ग, धर्म, जाती और संप्रदाय को लेकर चलने वाल देश विवीत्ता, मेक्ता और संप्रभुता, अखंता, एक्ता, समानता ये सब इस देश की धरोवर रही है, इस देश की पहचान है बंदुत, इस देश की पहचान है, और ये कहा जाए कि कोई व्यक्ति चाहकर एक रास्ते के तरफ मोड़ दे, ऐसा संभव आपको दिखता है, ये कहने वाली बात होगी, और कहने के दिए तो बहुत सारे लोग अपने दल और पांटी बनाकर अपनी बिचारों को कई तरह से कई रास्तों के तरफ ले जाने का प्रयास करते हैं, लेकिन चलता उधर ही है, जहाँ प्रकिर चाहती है, आप यूपी से आते हैं, ब्लॉंग करते हैं, तो सर यूपी में योगी जी इस वक्त कारें बहुत बढ़िया कर रहे हैं, जैसा कि मीडिया में दिखाया जा रहा, क् मुझे लगता है कि मीडिया के दो धड़े हैं, एक तो जैजैकार वाली हैं और एक आलोचना वाली हैं, तो आपने जैजैकार वाली मीडिया को सुना है, आलोचना वाले को नहीं सुना है, आप बताइए ये पहले योगी हैं, पहले योगी आधितनात हैं, जो मुझे लगत करता है कि हर हपते अजोध्या जाते हैं और हर हपते हो गोरखपुर जाते हैं दो काम तो जरूर करते हैं जिस अजोध्या की धर्ती से आते हैं मतलब धर्ती पर जाते हैं और भगवान राम के मंदिर की बात करते हैं कि भगवान राम की मंदिर बन रही है वहाँ भगवान राम का जो मंदिर बन रहा है उसका ट्रस्ट बना है और ट्रस्ट जिनने जो है समय समय पर जमीन की खरीद की है उस ट्रस्ट का चेर्मेन कौन है उस ट्रस्ट के ट्रस्टी कौन है और उस ट्रस्ट के स्थिति यह है कि कम डामों में जमीन खरीद कर वहां के जो रिश्केश विश्रा जो वहां के मेर हैं उनकी तमाम ट्रस्ट की टीम है जो कम पैसे में जमीन खरीद कर और सिर्रामनिया ट्रस्ट को मांगे जमीन में बेच रहे हैं और ऐसे कम से कम सो करोण से अधिक के घोटाले का मामला है वहां के जो मिम्बरान है अधिकारी उन लोगों ने तमाम जमीनों को कबजा किया है तमाम सस्ती जमीने खरीद कर इवेन जो दलित लोग है दलित विरादरी के लोग है उनकी जमीन आप ऐसे नहीं ले सकते हैं उसके लिए पहले आपको परमिसन लेनी होती है उसके बाद वो रजिस्ट्री होती है और फिर आपके नाम से खाइदा कि लोगी ये देखा जाता है कि दलित भाई के पास उतना जमीन है की नहीं लेकिन उसके बाद भी सारे नियम कानून तोड़कर तमाम अधिकारियों ने जमीन वहां एसी विरादरी के लोगों से लिखवा लिया है और कमदाम में लिखवा लिया है एलाड करा लिया है कमदामों में और उसकी भी जाच हो रही है लेकिन उस जाच कहां तक पहुंची है ब्रश्टाचार का अलम यह है कि कोई भी परिच्छा होती है उसके पहले पेपर आउट हो जाता है भरतिया हो नहीं रही है अभी 69,000 सि प्रतिपूर्दी नहीं कर पाए कानून बेवस्था का आलम यह है कि किस दिन कब किस की हत्ते आओ जाएगी कब किस के साथ किस बेटी के साथ बलतकार की घटना सामने आ जाएगी उत्तरप्रदिश की एक पहचांसी बनी हुई है योगी जी ब्रांडिंग के मुखमंत्री है आपने देखा है ना लाइट एक्षन कैमरा सोटिंग बस उतना ही है उनके पास बाकी कुछ है नहीं वो ठीक बात है देखने को कुछ और सामने कुछ और लगे और अभी जनता का जनादेश है इसलिए अमाना जाए भाई जनतंत्र में तो जनता का जनादेश ही सरोपर ही हो किसान अभी आप जान Дीजे की खार के लिए लुग बड़ी-बड़ी लाइन लगा रहा है ऊपने मिल पा रहा है किसी को ग्रायके की वक्त में था तो रासन खूब बच रहा था रासन तो अभी भी बच रहा है अभी भी बढ़ रहा है रासन रासन और भासन यही तो है सरकार के पास और कुछ थोड़े हैं और अभी आप देखिये ना एक इन्वस्टी का कुलपती जिसको उत्रकंड की सरकार नहीं माना कि यह इन्वस्टी के कुलपत के योग नहीं है हाई कोर्ट में जहां चाया उनका माक्सीट फरजी मिला उसके बाद भी छो इन्वस्टी के वो कुलपती के रूप में काम कर रहे हैं वो भी जहां छो रहा है और अब तक उनको पच्चूत नहीं किया यह योगी सरकार की महान उपलब दिया है महान महान उपलब दिया है किन किन तत्यों को किन किन बातों को मैं बताऊं गन्य का दाम नहीं किसान आत्मत्या करने पर मजबूर अन्ना जानवरों से परेसान बेरोजगारी का अधर सबसे बड़ा उत्तर प्रदेश कानून बेवस्था में फेल और ब्रांडिंग में पीछे सामान आदमी नहीं है योगी जी ब्रांडर मुखमंत्री है तो अब भारत जोड़ो यातरा राजिस्थान में पहुंच जाएगी सरकल क्या लग रहा है कि आपको कितनी सक्सेद हो चुकी है अब तक भारत जो हमारा मूल विशय था जिस चा के साथ आदरी राहुल ग पीख रहा है देश की जनता जल्दी बोलती नहीं है अब जब बोलती है तो तुपान खड़ा होता है और मैं समझ रहा हूं वह आग धीरे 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 सब के अंदर लगती जा रहे क्यों क्योंकि देश में गुस्षा तो है बेरुजगारी से महंगाई से छोटे उद करमचारियों के साथ जो दोहन, सोसर तो बैस सुझता हूं यह सारी चीजे एकत्रित हो रही है और एक बड़ा जनांदोलन जो राहुल जी ने आगाज किया है बदलाव होगा देश में नए सुर्य का उदय होगा अब देश में बड़ाव होगा नए सुर्य का उदय होगा अजे कुमार ललू का यह कहना है अब देखने वाली बात होगी कि ऐसा होगा या नहीं होगा यह हम आपको बता रहे हैं भारत जोड़ो यातरा के कैंप में जहां पर यातरी ठहरे हुए हैं आप क्या सोचते हैं आ आप हमें जरूर बताने वाज़े हैं